कि प्रुंदाव लमिविहारी लाल की राधाव रानी की है कि श्री राधी राधी भाक्ति प्रश्ण उत्तरी कारेकर्म प्रारंब किया जा रहा है आए हम प्रश्ण को श्रवन करें कि श्राध्या दे गुर्दी आपके स्री चर्णों में बाराम बार्ण प्रणाम आज का प्रश्ण है गुर्दी मैं पटियाला से बोल रही हूं नाम गुपत रखना चाहते हूं मेरा प्रश्ण है कि महराज जी आप महिला विर्ख साधक के लिए साब्धन्या बता दीजिए जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए आज के समय में अपनी साधना करते हुए इसी जन में भगवत प्राप्ति कर पाएं और मार्ग ना भटक जाएं महराज जी मैं आपका सासंग पिछले 6 साल से सुनाई हूं उससे मुझे बहुत मुद्द मिली है आपको कोटी-कोटी प्रेमा कासा प्रेमा और काय अर्थात् शरीर से वचन अर्थातवी ऐसे मन यह मन वानी शरी 3 तंव से अपने पती के चर्नों में सथ्या प्रेम हो यही सर्वोत्तम व्रतt है यह यंदुधिया मता ने शीता जही सिका अ तो माताओं को विशेश रूप से यह लाव भगवान की और सुप्राप्त है कि वो ठाकुर जी के साथ अपना माधूरे भाव जोड़ सकते हैं पुरुष लोग भी जोड़ सकते हैं लेकिन पुरुषों के सम्मू का हंकार वाली बादा बहुत आती है क्योंकि वो अपने को किसी की श्त्री अर्थात प्रिया ने मान के अपने को प्रियतम मानना चाहते हैं जीवन में ऐसा ही अभ्यास अदिक्तर होता है कोई बहुत उच्चकोट का भग तो पिछले जन्म की साधना हो थी तब तो वो गोपी भाव में हो जाता है पूरुष भी जैसे राधा बाबा थे श्री पोद्दार जी महराज थे बाल कृष्ण दाश्टी थे और वह बहुत चलोग थे लेकिन माताओं को वात्सल्य भाव और माधुरी भाव कि दोनों सहाज प्राप्ट होते हैं तो आपको प्रश्ण करता माता के लिए मैं कर रहा हूं और लोगों के लिए भी है है जिग्यार को वात्सले भाव में सहाजिष्ब भाव के अनुसार लगता है बहगवान को अपना बच्चा मांती हो अपना पूत्र मांती है आप भागवान को तो पूत्र हूप वाला भावत्शा लिए ओ सर्वं है और यह अवे भणवान से ऐसा प्रेम है जैसा कि किसी प प्रेम अहलjak मैं आपका इतना होता है इतनी शक्ति कि भगवान प्रभु झुख जाते हैं अर्थात इस के अंदर प्रेम में होता है उसके लिए प्रभु सब कुछ करने को त्यार हो जाते हैं बस हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा कि भागवत विमुख जाने वाला कोई कारे तो हमसे नहीं हो रहा है भाक्ति की विरुद्ध हमारे जीवन में कोई घटना कोई संपर कोई परिचय कोई रिलेशन और कोई पदार्थ है जे ऐसा है तो बाद रख है उसको त्यागना अब प्रभु की संब्ट प्रत्रम कोन करें जा रहा है वह हमारे लिए घ्रहनी है और करने है कि यहें मारे यह मात्र मात्र रखने युद्ध यह पैफे और माश्म सीच ठीक करें और कंठीय माला पहनने से क्याक्या प्रफु का धाम प्राप्त होता है चीटा किस्व में पहिने रहने से नर्क जाने से जीव भच जाता है और भक्ति करता है तो प्रफु का धाम प्राप्त होता है चीटा किस्व में चीटा पर जब दीव शरीरदा होता है मैं पहले बता चुका हूं तो उसमें कंठी गले से नहीं उतारनी चाहिए तो बहुत सहायक होती है शरीर के साथ बसम होता है तो अनंत महिमा है आप ऐसे समझ कि जैसे गले में कंठी बंद गए तो हम बंद गयता और भागवान के हो गये है इसलिए कभीर धा जी ने कह दिया कभीरा कुटा राम का छ Beni तर की कुटा के मैं मैं बंदहा है तो प्रह जिसकी गले में नहीं मंदा है वह पाल प्रहितारी तो उसको कोई भी डंडा मारता रहता है जिसके गले में बढ़ा हुआ है उससे लोग डरते हैं इसको मारेंगे तो पुलिस पकड़ लेगी हमको ऐसे जिसके गले में कंठी भगवान की बंद गई तो भगवान का वह अपना हो गया भले खुट्ता ही सही अरे कभीर डाश जी जैसे सिद्ध पुरुस भागवान की पार्शद प्रलाज जी के अतार वह अपने को कुट्ता बताने में बड़े खुश हो रहे हैं कभीरा कुटा राम का मुतिया मेरा नाम गले राम की रासरी जित खीचें तित जाओं मेरे गले में उनी राम जी की रस्षी बड़ी हुई है वज धीडर मुझे कीष्टे में उधर खुश होकर जाता हूं उचलता कोदता हुआ प्रसन्द होकर जैसे पालतु खुटता खुटता कोदता पुछिला था जाता है जब मालिक खींचे तो मालिक की प्रती समर्पन होता है ऐसे ही जो भगवान की गल्ड कंठी गले में बांद लिया वो भगवान का समर्पित भगत तो हो गया अब उसको कोई दुख नहीं होता संसार में हमारी ठाकुरजी अपने अपकाहे का दुख है तो क्या क्या पूचाई कि यह होनी चाहिए अश्री तुल्सी की माला आप लिजे और बहुत सारी वीडी का पालन करना है तो आपको पीपल के पत्ते दो लाने पड़ेंगे बड़े बड़े पत्ते यह जब मैं पहले बटा जूपाँ फिर भी तोड़ा आज बटा दे रहा हूं क्योंकि बहुत लोग पिछला नहीं सुन पाते हैं तो पीपल के दो पत्ते लाने हैं और लाना कभ है शनिवार के दिन पीपल क जो चिकना तल होता है वह उपर रखो खुर्दरावाला जमीन पर और उसको पंचा मुरत में माला को भिगो करके उसी पीपल के पत्ते पर रखकर दूसरा पत्ता उसके उपर ढक्तन की तरह से होड़ा कर दो भगवान के चरणों में रखो कीर्टन कम से कम दो गंटा करो उस माला को सुभगवान क किश्मान के बाद उसको माला को भी इश्मान करा लो और जल प्हेंक ना नहीं चाहिए वह जल या तो कोई नदी में सेरौवर में कूप में डालना चाहिए और नहीं कुछ मिलता है तो तुलसी माता के चरणों में डाल जना अच्छी है उसकी बाद माला को भगवान को पहिनाओ भगवान को पहिना करके प्रसाधी के रूपने उन्चे लो और उन्चे प्रार्थन करो कि प्रभू आपका नाम जब करना है भजन करना कीर्टन करना है नाम साधना करने आप अपनी कृपा की शक्ति के द्वारा इस वो देश में बल प्रदान करिए तो फिर वो माला भागवान के द्वारा प्राण प्रतिष्ठित हो गई अब आप उससे खूब जब करिए प्राण प्रतिष्ठित माला में क्या सकती होती है तुलसी माता जब करने में सहायक हो जाती है जहां भूलने लगे तुलसी माता याद करा देती है एक आज चूट गया तो पूरा भी कर देती है तो इस तरह से प्राण प्रतिष्ठित माला क सब्सक्राइब करने में महाथ प 90 प्रश्ण गुरुजी और गओ भगध के लिए बहुत रोना चाहती हूं उनके दर्सनर चाहते हूं आपका प्रेम चाहती हूं लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पा रहा है पहले मैं बहुत रोती थी बहुत रोना आता था भग्त चरितावली सुनकर लेकिन अब भग्द चरितावली सुनकर भी उतना रोना नहीं आता पता नहीं गुरुजी ऐसा क्या हो रहा है कुछ अच्छा नहीं लगता है मैं ऐसे मैं ऐसा क्या करूं गुरुजी कि भगवान के लिए बहुत रोना है और उनसे बहुत प्रेम हो जाए क जिसमें ऐसा प्रेम उठपन्द होता है और उस प्रसंग विशेश को जिसमें आपको भाव विभोर दशा में रुका नहीं जाता है बिना आखों से आंसु गिराए उसको आप डाउनलोड कर लो या नोट कर लो कहीं उन्हों उन्हों चरित्रों को थोड़े थोड़े जिन के आप रिपीट करो फिर से सुनो और ये भी आपको करना पड़ेगा कि संसार में केवल भगवान की भक्तों से ही संबंद जोड़ना है और लोगों से संबंद नहीं जोड़ना है रिलेशन तो ठाकुर जी से है लेकिन भगवान की कारण राम की कारण राम की कारण ही और लोगों को अपना मानना चाहिए और ये भगवान से संबंद नहीं है तो उसको फिर नहीं मानना चाहिए मानव सबंद राम के नाते तो भगवान के संबंद से किसी को अपना मान सकते हो सोतंत रूप से नहीं है और उन उन चरित्रों को बा बार बार थोड़े थोड़े जिन में आप सुनते जाओ जिसमें प्रेम अधिकुत्पन होता है लेकिन किसी के सामने मत सुनो अब जब आप किसी के सामने सुनोगे तो बार बार उसको इचारा करोगे कि सुनो देखो ध्यान दो ध्यान दो अब आपका ध्यान तो लगेगा नह तो लाब कम मिलेगा आकेले में बैठके सुनो जहां तुम्हारे आंसुओं को तुम्हारे प्रेम वीवल रशा को कोई देखे ही नहीं चके किसी की दृष्टी पढ़ती है तो प्रवाह रूख जाता है मन्द पढ़ जाता है जिए भगवान की चरित्र में हांसने में कोई दो कि बाल लिला सखाओं के साथ है उसमें तो आनन दाता है और प्रेम भरी लिलाओं में आंसु का प्रवाभ होता है इसलिए कभीर दास्ती ने कहा है कभीरा हांसना छोड़ दे रोने से कर प्रीट बिन रोए ना पाईये प्रेम पियार अमीत वो काते हांसने से ज्जादा रो आप कथा श्रवन करो और सब कथा सुनना जरूरी नहीं है एक बार तो सुननी पड़ेगी सब लेकिन उसकी बाद केवल उनी कथा हो को उनी भक्त चरित्रों को सुनो जिसको सुनने पर आनन से भर जाता श्रु प्रवाचा लोग जाता है शीराधी राधी माहराजी आपके मैं मैं चरणों में कोटी-कोटी पानाम मेरा नाम मिता सरमाय मैं स्वीजर लेंड में रहती हूं मैरा प्रश्निया है कि मैं नाम जिप करते ह Dame यह तर नाम-जिपकर प्रारंब में ऐसा होता है नाम जपने का अभ्यास जब तक नहीं होता है तब तक हठ पूर्वग्यब करने से थोड़ा सा हो सकता ऐसा लेकिन बाद में थोड़ा भगवान की और भी ध्यान लगा रहे ऐसा प्रयास करिए भगवान की तरफ या किसी सिद्ध महान संथ भक्त ब महान गुरुदेव का चरनारविन बार-बार स्मृतिपत में आए और जब चालू रहे तो आपको लाब भी जादा होगा और ऐसे शारीडिक व्यथा से कोई बादा नहीं पड़ेगी शिरादेव मेरा नाम प्रदेप है मैं दिल्ली से बोल रहा हूं गुरुजी घर में सु कि करता करें सिरादेरा देव अरे बाई प्रदीध का जनम होटा तो सभी माता सूटक में होती हैं ऐसginesे का जनम होगा है तो कि माता को तो सूटक है आप मानो गना तो अकानैया अपना ही बेटा माना वाकन लो सूटक जो पविघ्ट रहेओ जाएगए बहृट पहुं पैड ही अधसर पहुआ है उप्पपा करो कर्मकांद में चलते रहोगे ऊतरा रगा रहेगा रोज कोई न कोई आयेगा नाज कोई आयेगा उपर कोई नीचे आयेगा तूटने वाले नहीं भाजन तूटता जाएगा बजन तूटता जाएगा इसलिए सूतक को मत मानो भाक्ति को ही मानो एक भगवान को ही रोजाने घर में एक नएक लीलाओं के साथ देखते रहो उनका जन्म हो गया अब उनका तो सूतक भी कल्यान का रही है राम जी का जन्म हो गया तो बज्चे लगता है संसार वा सूतक भगवान की भगभवान्ति में बाधा डालते वह कभी नहीं मानों उनको खूब खिलाओ पिलाओ खूब कीर्टन करो खूब सेवा करो और जितना यह अधिक प्रेम से प्रभु से जुड़ोगे उतना इस अंसारी के बंधन तूटते चले जाते हैं शिरा दे जाते हैं जुकाइब दूसरा प्रशनी गुरुझी दी पंडित जी ने संतान प्राप्ति के लिए कुल पाल मंत्र कर रहें तो क्या सूथ न कर सकते हैं कर मार्दशंकरी गुष्यरादे तदम का मंत्र है तो भागवान के सामने सूथक क्या होता है alter city शूतक में क्या सकती है अरज शूतक जैसी चीज होती है बहुत चूटी तुछ ती यह कोई ग्रह की बात हो कि यह किसी अपभिट्रता की बात हो थाकुर जी क्याने प्रम भापभत्रता बनी रहेगी क्या भागवान आगे भक्ति छोड़ देते हैं, भगवान की सेवा छोड़ देते हैं, भगवान को खिलाना पिलाना बंद कर देते हैं, आपना खाना नहीं बंद करते हैं, भगवान को खिलाना पिलाना बंद कर देते हैं, इसलिए भाक्त के लिए कोई सूतक नहीं होता है, आप आनंद के साथ प्र प्रियाप्रियतम कर सकते। नाम ह sacrifices कि एग प्रियाप्रियतम है। बराबर होता है जो राधा का नाम वोई कृष्ण का नाम और आप ये जी भगवान से माधुरिभाव से जुड़े हैं तो और अच्छी बात से दोनों की कृपा प्राप्त करो भाइडा ही है कोई हानी नहीं इसमें राधी राधी आपका दास बैभव साहू संत्रविधास नगर से हूं प्रश्ण है क्रपा की भीख मांग रहा हूं और मेरे परिवार में पहले किसी की मुर्ति हुई थी जन्माश्टियों की दिन पर तो क्या हम जन्माश्टियों मना सकत हैं और ब्रत रख सकते हैं भारम भारत ड्रंगत गुरुदेव बताने की कर्पा करें शिरादेवादे अपका कई जगह जन्माश्ट में लोगों ने कल ही मना लिया और कुछ जगह आज भी है जैसे मठूरा में कल ती आज ब्रंदावन्दाम में बहुत जगह अपने भक्त भागवान के लिए मैंने बताया ने सूटक वाली को या मृत्य वाली या संकट वाली कोई बात नहीं होती है अरे यह मरन धर्मन संसार ही है ऐसा को नहीं जो नहीं मरता है नहीं कोई जन्माश्ट में को मरा होगा होली को मरेगा दिपावली को मरेगा कोई ने कोई त्योहार बीच में आते रहेंगे तो आप भगवान को छोड़ दोगे क्या अपने को एक दिन मर नहीं है सदा तो कोई रहेगा नहीं तो भगवान को किसी बहाने से भी नहीं छोड़ना चाहिए और उत्सा और उत्सा से जन्माश्ट में कि कुछी ने शरी छोड़ा था तो अब आप प्रभूस से कहो कि महाराज वो तो बड़े भाग इशाली थे जो आपके जन्म की दिन चले गए ऐसी कृपा मेरे उपर भी कलना हम भी आपके जन्मास्टिमी के दिन आपका नाम गाते हुए आपका उत्तो मनाते हुए आपके धाम जाएंगे आपको और ज्याद सान草 चाहिए उट्सा से उट्सो मनाना चाहिए भगवान काउट्षो किसी भी कारण से नहीं रोकना चाए लो इसा क्यों होता नै अरे मृटू का लोग है सभी को पैदा होना मरना इस रहान करने वाली कोई बात नहीं हो कि ब्रमा का कौन यह जो चालू रहता है अपने को अपने उठाकोल जी की भाक्ति करने हैं या राधिरादे महराजी मैं उशागरवाल दिल्ली से प्रश्ण है महराजी मेरे माता पिता रामसुक दस महराजी से जुड़े हुए थे शिर्फ राम करना रिसिकेस में रहना यह किया बचपन से उन्हें सत्संग सुना लेकिन करीब 20 साल पहले मैंने परोस में एक ब्रामन से द प्रामन दिश्ण दिया था मैं वह कर नहीं पाई मुझे सिर्फ रामराम की आदत है तो मैं बचपन से सर्फ रामराम की माना करते हूँ क्या मैं ठीक हूं या मुझे दुवारा दिश्ण लेनी चाहिए मेरा मार्दसन करें में आपकी अतिकर्पा होगी सिर्याद रदे दीग्षा बार बार नहीं लेनी सा इस मार अप्मान हे जिस गुरू को आप सोड़ोगे दूसरें को पकड़ोगे तो पहले वाले गुरू का अपमान तीरसकार हो गया उनको अपने ठ्याग दिया उनका तया कि तो उनका तिरसकार हो गया ना सी भी गुरुदेव जो भी गुरुदेव ने दीक्षा दी है उनको छोड़कर फिर दूसरे गुरु की आवश्यक्ता नहीं होती बस उनका भक्ती मार्ग होना चाहिए इतने ही बात के बुल जानो खान पान गलत नहीं हो सुद्ध सात्विक जी करने की आउस्था है आपकोश्acer सही ग्रहन करने की आउस्था है जैसी उन्होंने आपको महामंत्र की देक्षा दी है खरे के 556 जी के साथ रहने से राम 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 तो आपको राम नाम जपने का अभ्यास है तो दोनों वास्तों में एक है शंकर जी राम राम जपते हैं और उसी के लिए तुल्सिदाश जी ने लिखा है कि महा मंत्र जें जपत महेश हु काशिमुकुतिये टूपदेश ही राम राम जपते हैं शिवजी और तो महा मंत्र हरे राम हरे कृष्टिया दोनों वास्तों में एक ही हैं लेकिन गुरु महराज का तिरस्कार नहों इसलिए सुबह स्नान के बाद कम से कम एक माला माला ले करके जो गुरुदेव से आपको प्राप्ट हुआ वो जरूर जब करिए उनका सम्मान करिए एक माला हरे राम हरे कृष्ण वाली जब लीजे जरूरी है इसकी बात फिर राम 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 फिर वो चालू रखो पहले आप दीक्षा राम सुखदास जी ने भले नहीं दियो लेकिन बहुत महान संत थे और शेट जय देयाल जी गोयंद का दिनका चरिक मैं भी सुनाया था तो तीन जन पहले वो बहुत महान पुरुस्थ थे बहुत उनका चरिक थोड़ा पहले भी सु ना चुकाओं मन वह उन्हीं के आश्रित हो कर रहते थे राम सुखदास जी सेठ डीजय देल जो जो अंदिका के चरन आश्रित हो करके रहते थे और उनकी कृपा से उनको सब कुछ प्राप्त हुआ था बहुत शक्ती सी भाक्ती सी सेवा भाव था गीता प्रेस की सेवा में रेयते हुजूज एख consumption artist और उनके ज्लोंके सानेग्ड में आपने राम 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 जापा है और उन्हों वह गुरू हूए राम्षकदाजी भी गुरू हुए आपके उन्होंने शिक्षा दिये और जिन से जिक्षा मैली उनका भी संमान करो, एक माला उनका दिये ह करो और से इस टाइम में आप राम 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 शुकदाजी से जो प्राप्त हुआ वो जब करते रहें राधे राधे महरा जी महरा जी दोज द्रेश्टी के बारे में थोड़ा सा ज्ञान दीजिए कि देखिए कि बुरा डिखन मैं चला को बुरा ने मिलिया कोई है जो दिल खोगी हो आप ना मुझे बुरा नकोई है कि ऐसे बोलते हैं कि किशी को ये बहुत खराब आद नियुक्षी को मान लो आपने का ये बहुत तरजनी तो उसको तिका रही है थी तर जनी को इसको बूर को दिखा रहे तर के नीचे वाली थी और लिक्रूम करों को कि वोगह जिसके बुरा को इसको प करा रहे हैं UP लेट। तो जब हम अपना दिल खोजाओं आपना मुझसे बुरा न कोई वास्तों में अपना आत्मदोर्श दर्शी बनना चाहिए आत्मदोर्श दर्शी का अतात्पर होता है अपनी कमियों को धूड़ने वाला जब हम अपनी कमी धूड़ेंगे तभी तो सफाई करेंगे अब दूसरा कोई कितना कीचड लपेटे जा रहा है उसको देखते रहोगे बताते रहोगे और अपने कीचड कितना लिपट गया है अभी नहीं देखोगे तो साफ ही नहीं करोगे और जब तक निरमलता नहीं आएगी तब तक छाकुर जी बैठ अंदर कैसे आएंगे इसलिए अंदर की निरमलता के लिए पहले बाहर से निरमलता शुरू करो पर दीरे दीरे प्रभु की कथा की इरतन भजन ध्यान जब इनके द्वारा अंदर भी निरमलता आजाएगे तब शाकुर जी आनम से बैठे हुए तुम्हें सुख प्रदान करेंगे इसलिए अपना दोस्त देखने का अभ्यास डालो तो दूसरे का दोस्त देखने की आदत धिरे-दिरे छुटती जाएगी और हम उस अवगुन से व्यावहार मत निभाओ ऐसे आत्मी के साथ बहुत गलत है तो को एसे उठ जाए उनकी बात तो हमें सुननी पड़ेगी वो जो भी सुनाएंगे हमें सुनना पड़ेगा आप डांत नहीं सकते हो तो प्रातना तो कर शक्ते हो डांतने की हिंमत है तो डांत दो क्याम नहीं सुनन पायेंगे वकी बात एक बार को कहना पड़ेगा रोज-रोज नहीं कहने पड़ेगा क्योंकि वह आत्मीं समझ जाएगा कि हमारा इस फोता नहीं है दूसरा दोन लेगा वह आपको अपनी कता नहीं सुनाओ तो दूसरे के आउगुनों को मत सुनो और अपने आउगु आत्मदोस्थ दर्शन नहीं करना है, रादे रादे गौुझी, आपके शर्ड़ों में कोट कोट पढ़ाँ, गौुझी, हमारा प्रशन है कि जैसे हम बाहर से आते हैं बिंदावन में, दर्शन के लिए, तो समय के अबाव में कहीं, जिसे बाकर भी आरी जी, दर्शन नहीं ह पाया या और कहीं पर तो कोई गुरुजी अफ्राथ तो नहीं बनता है ऐसे में देखे आप समय के अनुसार और परिष्थित के अनुसार जितना उप्लब्ध कर सकते हैं उतने ही कल्याण हो जाएगा जैसे आपने एक बार सास्टांग डंडवत परिक्वामार्ग में लगा या भागवान की ओर धाम महराज की ओर एक बार परिक्वामार्ग में लोट करके डंडवत कर लिया प्रभू मैं अब सब जेकर दर्शन नहीं कर पाऊंगा मैं सब आपके जितने स्वरूप हैं उन सब को यहीं से जंडवत लगा रहा हूं एक डंडवत में सब की हो गई जं तो वहीं से मानसित दर्शन हो जाएगा ब्रंदावन का अब यहां मान लो आपको इतनी धक्का मुक्की इतनी परिशानी है कि आप मंदिर में नहीं पहुंच पा रहे हो तो यह सुंगर सी ज्ञांकी जो दुकान पर कहीं मिल रही हो उनको आप ले लिजे और उनी को गोपी अ इसाथ के बूलो के आपको मंदिर में बीड जाड़ा है हम को आप यहीं मिल गए हैं मैं आपको यह प्रणाम करके लेकर चल दाओं है भाव में ही भक्ति है आप भाव से प्रभु को प्रणाम करोगे उनका चोटा ससोरूप होगा सुटपा घोशाल माता के चरित तो सब लोग सुने नहीं, कोई कोई सुने हो गए, मिठी के लड़ु गोपाल थे, मैंने सुनायाया चरित, वो टेली ग्रम है, पहली यूटूब में था आप टेली ग्रम में, एक मिठी के लड़ु गोपाल ने इतना आनन्द भर दिया उस मात के जीवन में आज भी वह माता हैं और बाल कृष्ण उनकी उंगली पकड़ के आज भी चलते हैं और उनके लिए जल ठल आकाश सब बराबर है तो महराज आप यह मत देखो कि यह किस धातु के बनेगी ठाकुर्जी को चाहि मिट्टी कही हों आपका भाव जी अच्छा होगा तो वही ठाकुर्जी आपका पूरा कल्यान कर देंगे एक कागज में एक कागज में मैंने उस गौर्दासी माता का चरित सुनाया है एक कागज पर विराजमाया था चित्रपट जिसको बोलते हैं चित्रपट गौर्दासी माता के ठाकुर्जी चित्रपट में थे और बात करते थे ऐसे अनन्त भक्त हुए है केवल फोटो में विराजमान होकर भी बात करते हैं करपा करते हैं सब कुछ करते हैं तो मंदिर की भीड के करण नहीं पहुंच पहे तो आपको दुखी जाज़ा नहीं होना है आप जो सुरूप आपको उनका मिल गया बाजार में वही लेकर उनक अपको पूजा करो कल्यान पूरा होगा श्राधे राधे राधे गुरुजी महाराज आपके चरणों में कोटगोट धन्दवत परस्ट के लिए चमाप्रार्थी हूं ऐसा है मैं दीच्छ तू गुरुजी महारा से दीच्छा दी थी और उन्होंने मुझे जो है कृष्ण म जो नाम जप है उसके बारे मैं भर्मित रहता हूं सीता राम राधे स्याम और ये इस तरीके से जो है करता हूं नाम लेखन भी करता हूं सीता राम नाम लिखता हूं जो है तो मैं आपसे बस ये जो अब वो करना चाहता हूं कि मुझे जो है उस पद्दती के इसाब से बोह नाम जब करना चाहिए या मैं ये कर रहा हूं सीता राम रादे स्याम या सीता राम लिक रहा हूं ये सही है तो इसमें थोड़ा सा मेरा महारदर्शन आपकी क्रपा हो जाए गुरुदे वो कभी दूर नहीं होते हैं शरीर नहीं है तब भी मालोग शरीर नहीं है तो पार्थिव शरीर नहीं है शोक्ष में शरीर से गुरु सदा उपस्थित रहते हैं आज भी पुराने संब जमाने के संतलोग प्रकट हो सकते हैं आपका भाव हो प्रेम हो तो तो ऐसे ही गुरुदेव जो होते हैं वह अनुपस्थित अभाव उनका क अभाव नहीं है अब उन्से जो आपको मन्त्र मिला वो आप जरूर डपि र vulner कर उसकी बाद आप जो सीटा राम पर έχ वजेक Amen ऐससे नहीं किस्ट राम शीता राम सीता राम राधेशायं ईंप तो यह प्रभु का यह भगवान के दो नाम है जो सीता राम है वही रादिश्याम है आप भाव से दोनों नाम जपी चाहिए एक नाम जपी पूरा कल्यान होना है और गुरुदेव का सम्मान करने के लिए मंत्र जब प्राप्यकाल जरूरी करना है उसके बाद नाम महराज कर जब चालू रखिया कोई भी चिंटा कर और संदे करने की गुण्जाइस नहीं है परिपून साधना है यह बिंदा वन विहारी लाल की राधारानी की है है